जानकारी के लिए बता दें कि 10 अगस्त को राजुश्रयास्तव को दिल का तौरा पढ़ने के बाद उन्हें दिली के एम्स में भरती करवाय गया था और उसी दिन उनकी एंजियो प्लास्टी भी की गई थी राजु की चाहने वाले लगातार उनकी सेहत के ठीक होने को लेकर प्रार्थना कर रहे थे लेकिन हार्ट अटेक के 42 दिन राजुश्रयास्तव जिन्दकी की जंग हार गए हाली में राजुश्रयास्तव की बेटी अंतरा ने एक पोस्ट शेयर की थी जिसमें उन्होंने कहा था कि राजुश्रयास्तव के सभी फैंस और उनका हिट चाहने वालों को मैं ये कहना चाहती हूँ कि मेरे पापा राजुश र्यास्तव जी की तब्यत अब स्थिर है और वो ठीक हो रहे हैं वो इस वक्त वेंटिलेटर सपोर्ट पर हैं उनकी सेहत को लेकर किसी भी तरह की खबर पर केवल उनके ऑफिशल सोशल मीडिया अकाउंट्स या फिर एमस दिल्ली के सोशल मीडिया अकाउंट्स पर ही भरोसा करें बता दें कि इन 42 दिनों में राजुश र्यास्तव की मौत की अफवा भी कई बार फैली जिस पर उनके परिवार ने नाराजगी भी जताई और अफवाहों को दूर करने की कोशिश की